नमस्कार दोस्तों, bat and ball buddy channel में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे सभी समय के महानतम क्रिकेटरों में से एक Brian Lara ने अपने शानदार करियर के दौरान कई यादगार पल बिताए हैं और मुझे खुशी है कि आप हमारे साथ हैं। गाइस, चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करना। यहाँ आपको क्रिकेट और स्पोर्ट्स से जुड़े सारे अपडेट मिलते हैं। इंग्लैंड के विरुद्ध 375 रन 1994। Brian Lara ने एंटीगुआना रिक्रिएशन ग्राउंड में इंग्लैंड के विरुद्ध 375 रन बनाकर टेस्ट क्रिकेट में सर्वोच्च अधिक व्यक्तिगत स्कोर का विश्व रिकॉर्ड तोड़ा। यह रिकॉर्ड लगभग एक दशक तक कायम रहा। वारविकशायर के लिए 501 not out 1994। उसी वर्ष लारा ने एक और विश्व रिकॉर्ड बनाया। इस बार प्रथम श्रेणी क्रिकेट में धर्म के विरुद्ध वारविकशायर के लिए 501 not out बनाकर यह प्रथम श्रेणी क्रिकेट के इतिहास में सर्वोच्च व्यक्तिगत स्कोर बनाया। ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध 153 not out 1999। अब तक खेली गई सबसे महान टेस्ट पारियों में से एक में लारा ने ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध ब्रिजटाउन बारबाडोस में नाबाद 153 रन बनाए, जिसमें वेस्टइंडीज को एक विकेट से प्रसिद्ध जीत मिली। इस पारी को अक्सर दबाव में उनकी प्रतिभा के उदाहरण के रूप में उद्धृत किया जाता है। इंग्लैंड के खिलाफ 400 not out 2004। Lara ने एंटीगुआना रिक्रिएशन ग्राउंड में इंग्लैंड के खिलाफ 400 not out बनाकर टेस्ट क्रिकेट में सर्वोच्च व्यक्तिगत स्कोर का रिकॉर्ड फिर से हासिल किया। इस उल्लेखनीय पारी ने उन्हें टेस्ट क्रिकेट में सर्वोच्च व्यक्तिगत स्कोर का रिकॉर्ड फिर से हासिल करने वाला एकमात्र खिलाड़ी बना दिया। कप्तानी और लीडरशिप। लारा ने वेस्टइंडीज टीम के कप्तान के रूप में कई बार काम किया। हालांकि उनके कार्यकाल में चुनौतियां थी, लेकिन उन्होंने महत्वपूर्ण जीत हासिल की, जिसमें 2004 में आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी फाइनल में टीम का लीडरशिप करना भी शामिल है। 2004 आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी लारा ने कप्तानी में वेस्टइंडीज ने 2004 आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी जीती, फाइनल में इंग्लैंड को हराया। संक्रमण के दौर में वेस्टइंडीज टीम के लिए यह एक महत्वपूर्ण उपलब्धि थी। कई दोहरे शतक। लारा ने अपने करियर में कई दोहरे शतक लगाए, जिसमें 1993 में सिडनी में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 277, 2005 में एडिलेड में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 226 और 2003 में जोहान्स में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ 202 रन शामिल हैं। टेस्ट और वनडे क्रिकेट में बेहतरीन स्कोर। लारा ने टेस्ट क्रिकेट में 11,000 से ज्यादा रन और वनडे इंटरनेशनल ODI में 10,000 से ज्यादा रन बनाकर अपने करियर का अंत किया, जिसमें वे खेल के इतिहास में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ियों में से एक बन गए। 2007 में संन्यास। लारा ने 2007 आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप के बाद अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया। उनकी विदाई दुनिया भर ने क्रिकेटर प्रशंसकों के लिए एक भावुक पल था, जिसमें एक युग का अंत को चिन्हित किया। मान्यता और पुरस्कार। अपने पूरे करियर के दौरान लारा को कई पुरस्कार और सम्मान मिले, जिसमें दो बार 1994 और 1995 Wisden leading cricket in day of world का खिताब और 2012 ICC cricket hall of fame में शामिल होना शामिल है। Brian Lara के करियर को उनकी अविश्वसनीय प्रतिभा, रिकॉर्ड तोड़ने वाले प्रदर्शनों और वेस्टइंडीज क्रिकेट में उनके योगदान के लिए याद किया जाता है। उनकी विरासत क्रिकेटरों के भावी पीढ़ियों को प्रेरित करती है। गाइस, वीडियो पसंद आई तो वीडियो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना and thanks for watching my video.